बॉलीवुड स्टार अक्षय कुमार अपने काम के चलते खूब सुर्खियां बटोरते दिखाई देते हैं। अक्षय कुमार ने हिंदी सिनेमा में बड़ा नाम कमाया है। कुछ एक्शन, कुछ रोमांटिक और देशभक्ति मूवीज से उन्होंने सबका दिल जीता हुआ है। अक्षय कुमार अपनी कलाकारी का शानदार अभिनय करते दिखाई देते हैं, साथ ही सोशल मीडिया पर भी खूब एक्टिव रहते हैं। लेकिन ऐसा लगता है कि कुछ दिनों से बॉलीवुड के सितारों के सितारे गर्दिश में चले गए हैं। किसी न किसी वजह से बॉलीवुड फिल्म आने से पहले ही उसका विरोध शुरू हो जाता है। इन सब चीज़ों को देखते हुए ऐसा लगता है कि यह समय बॉलीवुड और बॉलीवुड सितारों के लिए ख़राब चल रहा है। अब इन दिनों अक्षय कुमार ट्रोलर्स के निशाने पर आ गए हैं। अक्षय कुमार ने रविवार को अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर अपने अमेरिकी जर्नी की एक वीडियो शेयर की है, जिसमें वो अपनी आने वाली मूवी का प्रमोशन करते दिखाई दे रहे हैं। इस क्लिप में एक्टर के साथ दिशा पटानी, नोरा फतेही, मौनी रॉय और सोनम बाजवा को दिखाया गया है, पर इस वीडियो को लोगों द्वारा पसंद नहीं किया जा रहा। सोशल मीडिया पर आते ही इस वीडियो की खूब आलोचना होने लगी। इस प्रमोशन पोस्ट में अक्षय कुमार को एक ग्लोब के ऊपर चलते हुए देखा गया है, जिसमें अक्षय के पैरों पर भारत के नक्शे को देखने के बाद फैंस ने अक्षय को ट्रोल करना शुरू कर दिया है। अक्षय कुमार ने इस वीडियो को शेयर करते हुए लिखा, एंटरटेनर्स उत्तरी अमेरिका में 100% एंटरटेनमेंट लाने को तैयार हैं। अपनी सीट बेल्ट बांध लें, हम मार्च में आ रहे हैं। इस वीडियो को देखने के बाद अक्षय कुमार को ट्रोलर्स ने कैनेडियन कहना शुरू कर दिया है। अक्षय कुमार के पास कनाडा की सिटीजनशिप है, इसलिए अक्षय का इस बात पर पहले भी बहुत विरोध हुआ था और इसलिए लोगों ने अक्षय को कैनेडियन नाम दिया था और अब अक्षय को लोग देशद्रोही कह रहे हैं। एक ट्विटर यूजर कहते हैं कि भाई थोड़ी तो रेस्पेक्ट कर लिया करो हमारे भारत की। एक और यूजर लिखते हैं कि किसी भी कंट्री के मैप पर पैर क्यों रखते हो कैनेडियन कुमार। रश्मिका नाम की एक यूजर लिखती हैं कि ये क्या है, शर्म कर ले, इंडिया को भी नहीं छोड़ा कैनेडियन कुमार। एक यूजर ने तो सीधे अक्षय कुमार को देशद्रोही बोल दिया। अब इन यूजर्स द्वारा ट्वीट करने पर आपकी क्या राय है और अक्षय कुमार की द्वारा अपने ट्विटर अकाउंट से ट्वीट की गई इस वीडियो पर आपका क्या कहना है, आप हमें कमेंट के जरिए बता सकते हैं। खबर अच्छी लगी हो तो इसे दूसरों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा।